नमस्कार किसान भाइयों, Malwa Kisan चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस वर्ष जिन भी किसान भाइयों को सीपीएस पद्धति के तहत अफीम के पट्टे मिलने वाले हैं या जो पिछले दो वर्षों से सीपीएस पद्धति के तहत अफीम की खेती कर रहे हैं, उन सभी किसान भाइयों के लिए बहुत ही जरूरी सूचना है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है Afim niti जो दो हज़ार तेईस चौबीस घोषित हुई है, इसमें जो मेन मेन पॉइंट है उन सभी पर हम चर्चा करने वाले हैं। किसान भाइयों, आपसे एक अनुरोध रहेगा कि आप इस वीडियो को एक बार अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वर्ष जो भी किसान भाई सीपीएस पद्धति के तहत खेती करने वाले हैं उनके लिए बहुत ही जरूरी सूचना है। और किसान भाइयों, आपसे एक अनुरोध रहेगा कि यदि आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक एक बार जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए किसान भाइयों, हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट जो सूचना है। सबसे पहले किसान भाइयों हम बात कर लेते हैं सभी किसान भाई चाहे जो दो वर्षों से सीपीएस पद्धति के तहत अफीम की खेती कर रहे हैं, चाहे वो हो या चाहे इस वर्ष जिन भी किसान भाइयों को पुराने कटे हुए पट्टे हैं जो इस वर्ष सीपीएस पद्धति के तहत मिलने वाले हैं, तो उन सभी के लिए सबसे पहला पॉइंट जो है हम देख लेते हैं। पूर्व जो चेतावनी है, छह नंबर का जो पॉइंट आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, इसमें तीसरा नंबर का पॉइंट जो है उस पर आपको सभी को ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। इसमें बताया गया है कि अगले वर्ष यानी कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस में अफीम पोस्त की खेती के लिए लाइसेंस हेतु पात्र होने के लिए फसल वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के दौरान भूसे के साथ अनलोस्ड पोस्त कैप्सूल की प्रति हेक्टेयर सात सौ किलोग्राम औसत उपज हासिल की जाना चाहिए। यानी कि किसान भाई अभी दो वर्षों से सीपीएस पद्धति के तहत अफीम की खेती हो रही थी, तो उसमें सरकार को कितना डोडा और आठ इंच का तना देने की थी उसमें कोई फिक्स नहीं था। लेकिन इस वर्ष सभी किसान भाइयों जो सीपीएस पद्धति के तहत अफीम की खेती करने वाले हैं उनके लिए ये पॉइंट बहुत ही जरूरी है कि इसमें बता दिया है स्पष्ट कि प्रति हेक्टेयर सात सौ किलोग्राम औसत उपज देना, यानी कि आपको डोडा और आठ इंच के तने के साथ में प्रति हेक्टेयर के हिसाब से सात सौ किलोग्राम देना है। यानी कि अगर हम दस आरी के हिसाब से कैलकुलेशन करते हैं तो दस आरी में आपको सत्तर किलो अफीम का डोडा और आठ इंच का तना देना जरूरी है। अगर आप अगले वर्ष यानी कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस में अफीम की खेती सीपीएस पद्धति के तहत दोबारा करना चाहते हैं तो ये पॉइंट सभी किसान भाइयों के लिए बहुत ही जरूरी था कि इस पॉइंट से हमें यह जानकारी मिल रही है कि सभी किसान भाइयों को इस वर्ष सीपीएस पद्धति में खेती कर रहे हैं उनको सत्तर किलो डोडा और आठ इंच का तना देना जरूरी है। इसके बाद हम अगले पॉइंट पर बात कर लेते हैं। इसमें बताया गया है लाइसेंस की जो अवधि है, यानी कि किसान भाइयों जो इसमें लाइसेंस की अवधि के बारे में बात करते हैं तो इसमें इस वर्ष जिन भी किसान भाइयों को पुराने पट्टे कट गए थे जो सीपीएस पद्धति के तहत इस वर्ष मिलने वाले हैं उन सभी किसान भाइयों के लिए ये जरूरी पॉइंट है। इसमें बताया गया है कि ये इस नीति के दो पॉइंट एक के अंतर्गत पात्र कृषकों को छोड़कर पोस्त भूस जिसके लोसिंग से रस न निकलता हो के उत्पादन के लिए अफीम पोस्त की खेती के लिए लाइसेंस इसके जारी होने से पांच फसल वर्षों के लिए जारी किया जाएगा।
अर्थात फसल वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में जारी किया जाएगा वो फसल वर्ष दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक वैध रहेगा। यानी कि किसान भाइयों, इसमें जो नीति के अंतर्गत पैरा पॉइंट जो टू पॉइंट वन थे उसके अंतर्गत जो पॉइंट है मैं उसको आगे बताने वाला हूं। लेकिन इस वर्ष जिन भी किसान भाइयों को सीपीएस पद्धति के तहत पुराने कटे हुए अफीम के पट्टे मिल रहे हैं, यानी कि दो हज़ार तेईस चौबीस में सीपीएस पद्धति के तहत आपको इस वर्ष अफीम के पट्टे मिल रहे हैं, तो वो लगातार पांच वर्षों तक के लिए वैध रहेंगे और उनकी समय अवधि रहेगी दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक वो अफीम की खेती सीपीएस पद्धति के तहत कर सकते हैं। आगे सरकार क्या नीति निकालती है उसके लिए अभी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन इस नीति में जो बताया गया है उनको लगातार पांच वर्षों तक सीपीएस पद्धति के तहत खेती करना है। अगर हम अगला पॉइंट पर बात करते हैं, चार नंबर का पॉइंट है, इसमें बताए गए हैं अधिकतम क्षेत्र। अगर सभी किसान भाई जो पात्र रहेंगे सीपीएस पद्धति के तहत, सभी को पत्ते को जीरो पॉइंट दस हेक्टेयर के लिए लाइसेंस दिया जाएगा। यानी कि सभी किसान भाइयों को दस आरी के क्षेत्र में सीपीएस पद्धति के तहत अफीम की खेती करने का लाइसेंस दिया जाएगा। इसके बाद जो मैंने आपको बताया था अभी वीडियो के अंदर मेन पॉइंट पर हम बात करते हैं, इसमें दिया गया है खेती हेतु पात्रता हेतु टू पॉइंट वन में जो बताए गए हैं पांच वर्ष के लिए जारी किए गए लाइसेंस के आधार पर वे किसान जिन्होंने फसल वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के दौरान पोस्त बुश जिससे लोसिंग करने पर रस न निकले के उत्पादन के लिए अफीम पोस्त की खेती की थी और उन्होंने मापन केंद्र पर पोस्त बुश को जमा भी करा दिया था, जिस जिन्हें इस अफीम नीति के पैरा फाइव टू में उल्लिखित किसी भी आधार पर अफीम पोस्त की खेती से रोका नहीं गया है। तो इसमें बताया गया है कि जिन किसान भाइयों ने पिछले वर्ष यानी कि दो हज़ार बाईस तेईस में सीपीएस पद्धति के तहत अफीम की खेती की थी तो उनको लगातार पांच वर्षों तक अफीम की खेती का अधिकार है, लेकिन उनका जो अफीम की अवधि रहेगी वो रहेगी दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक रहने वाली। उसके बाद सरकार क्या नीति निकालती है उसके बारे में अभी कोई सूचना नहीं है, जब भी आएगी हम आप तक जरूर शेयर करेंगे। और इसमें दूसरा जो पॉइंट बताया गया है, वे किसान जिन्होंने फसल वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में मार्फिन के औसत उपज एम क्यू वाई एम तीन पॉइंट जीरो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर या इससे अधिक लेकिन चार पॉइंट दो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से कम जमा कराई, यानी कि जो भी किसान भाई इस वर्ष नए पट्टे जो पिछले वर्ष जिन्होंने अफीम की जो औसत जो थी मार्फिन उनकी आई अगर तीन पॉइंट जीरो से लेकर चार चार पॉइंट दो के मध्य में अगर आपकी मार्फिन आई होगी तो इस वर्ष आपको सीपीएस पद्धति के तहत पट्टा मिलेगा और वो भी लगातार पांच वर्ष तक आपको सीपीएस पद्धति के तहत अफीम की खेती करना होगा। तो किसान भाइयों, हमने इस वीडियो के अंतर्गत जो सीपीएस पद्धति के तहत नई अफीम नीति जो घोषित की थी वित्त मंत्रालय राजस्व विभाग द्वारा नई दिल्ली तेरह सितंबर दो हज़ार तेईस को, तो इसमें सभी किसान भाइयों के लिए जो मेन मेन पॉइंट है उस पर हमने चर्चा की। सबसे मेन पॉइंट तो ये रहा कि इस वर्ष सरकार ने जो है सभी अफीम की खेती करने वाले जो पात्र किसान भाई हैं उन सभी के लिए उन्होंने ये जरूर जारी कर दिया है कि सभी किसानों को कम से कम सत्तर किलोग्राम प्रति दस आरी के हिसाब से आपको सरकार को पोस्ता का जो डोड़ा होता है वो और आठ इंच का तना देना आपको बहुत ही जरूरी है। ये सूचना सभी किसान भाइयों के लिए जो सीपीएस पद्धति के तहत खेती करने वाले हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो किसान भाइयों, हमारे द्वारा इस वीडियो में जो आपको जानकारी बताई गई है आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। और यदि आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक जरूर शेयर कीजिएगा। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।